नमस्कार दोस्तू, मैं हूँ प्रतीक, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर अला कि उस समय ये सिर्फ अंदाजा लगाया जा रहा था, एक्जैक्ली चीज़ें क्लियर नहीं थी लेकिन अभी सब कुछ क्लियर हो चुका है, ये कैसे हुआ और इसमें किसकी गलती थी सबसे पहले तो मर्सेडीज नहीं काफी कुछ बताया, एक्चली जिस गाड़ी से ये एक्सिदेंट हुआ, वो मर्सेडीज की थी इसलिए उन्होंने एक्सिदेंटल SUV को बाकाइदा चेक्किया और उसके डेटाचिप से उनको ये पता लगा कि गाड़ी तेज रफतार में थी, रियर पैसेंजर्स ने सीड बेल्ट नहीं पहना था और अनाहिता जी जो गाड़ी को ड्राइव कर रही थी, वो सामने की चीज़ों को सही से जज़ नहीं कर पाई इसे के साथ ही पुलिस की इन्वेस्टिकेशन भी चल रही थी और उनको भी यही सारी चीज़ें पता लगी इसके अलावा अनाहिता जी के हस्बेंड मिस्टर डेरियस पंडोले जी जो को पैसेंजर सीट पर बैठे हुए थे उनका भी रिसेंटली स्टेटमेंट लिया गया है उन्होंने बताए कि SUV थर्ड लेन में चल रही थी और उसी समय उनके सामने भी एक कार्ज जा रही थी तब है थोड़ी देर बाद थर्ड लेन सेकंड लेन में मर्ज हो गया और सामने वाली कार सेफली राइट हो गई लेकिन मर्सडीस को जब राइट लेना हुआ तब उन्फर्चनेटली उसी समय उस लेन में एक ट्रक चल रही थी जिस वज़े से गाड़ी सेकंड लेन में नहीं जा पाई और सीधा सूरिया रिवर ब्रिज में खुज गई इसके अलावा स्यूवी की स्पीड रोड लिमिट से ज़्यादा भी थी तो यहां इन्वेस्टिकेशन्स की सारी रिपोर्ट बता रही है कि ड्राइवर यानि अनाहिता जी की इसमें गलती थी और इसलिए रिसेंटली पुलिस ने इन पर केस रेजिस्टर किया है अलाग इसका दूसरा प्रस्पेक्टिब भी हो सकता है और वो सारी चीजें हम अपने दूसरे चैनल पी यो वी और प्रतीक पर डिसकस करेंगे और ऐसी ही बहुत सारी चीजें हैं जिस पर हम अपना पॉइंट ओफ यू देते हैं उस दूसरे चैनल पर इसलिए उसको सब्सक्राइब करें लिंक डिस्क्रिप्शन में है क्या रिये हैं कुछ सेक्शन्स जो इन पर लगे हैं सेक्शन 304A, Death Due to Negligence 279, Razz Driving 336, Endangering Lives 337, Causing Hurts और 338, Grievous Hurts इसके अलावा और भी सेक्शन्स लगाए गए हैं अंडर Motorway Collect तो भाई यहाँ पर आप देख सकते हैं कैसे छोड़ी छोड़ी लापर वाहियां इतना बड़ा नुकसान कर देती हैं अगर गाड़ी Limited स्पीड में होती है ड्राइबर फोकस्ड रहता और सीट बेल्ट आउन होता तो इतना बड़ा हाथसा कभी न होता लेकिन भाई हैं लोग नियम कानून को बहुत लाइटली लेते हैं और हमेशा एक्नोर करते हैं उन्हें यह नहीं सवज में आता कि यह नियम कानून जो है वो हमारे ही सेफटी के लिए बनाये गया है